हमारी संस्कृती, हमारे संस्कार, सदा रहें हमारे साथ, सब्सक्राइब करें, दिलक जै श्टी राम, आप सभी का हमारे लोग्प्री कारिक्रम, दर्शन में हार्द कभी नंदन, भक्तों, भगवान श्टी हरी विष्णु के साथवें अफ्तार, मर्यादा पुर्शोत्तम, प्रभूश्टी राम चंद्रजी, स्वयम धर्म का पर्याय हैं, उनसे संबंधित हर व श्टी राम से संबंधित और अयोध्या से लग कर भेने वाली सर्यू नदी को भी धार्मिक, सांस्कृतिक और आध्यात्मिक महत्व प्राप्त हैं, त्रेता युग में प्रभूश्टी राम चंद्रजी का केवट की नौका में बैठ कर सर्यू नदी को पार करने का केवट प्रसंग, जग विख्यात हैं, सर्यू एक वैदिक कालिक नदी है, जिसका उलेक रिगवेद सहित अनेक हिंदू शास्त्रों में मिलता है, मानस खंड में सर्यू नदी को पवित्र गंगा नदी की उपाधि दी गई है, माननिता है कि जिस प्रकार गंगा नदी को भागीरत क द्वारा स्वर्ग से धर्ती पर लाया गया है। उसी प्रकार सर्यू नदी को भी स्वर्ग से ही महर्शी वशिष्ट के द्वारा धर्ती पर उतारा गया है। ये नदी अनेक हिंदू पौराणिक प्रसंगों और घटनाव की साक्षी रह चुकी है। शार्दा नदी की सबसे बड़ी सहयक नदी के रूप में सर्यू हिमालय की मान सरोवर जील से निकलती है। इसे घागरा नदी और मानस नंदनी नदी के नाम से भी जाना जाता है। लगभग 350 किलोमीटर लंबी इस नदी को उत्तराखंड में काली नदी के नाम से जाना जाता है। मैदान में उतरने के बार जब इसमें करनाली और घागरा नदियां आकर मिल जाती हैं तब इस नदी का नाम सर्यू हो जाता है। उत्तर प्रदेश के कुछ पश्चिमी भागों में इसे शारदा के नाम से भी जाना जाता है। सर्यू नदी बिहार के सारन जिले में आकर गंगा में विलीन हो जाती है। धर्मनगरी अयोध्या में पवित्र सर्यू नदी के तट पर अनेक घाट बने हुए हैं, जिन में से नया घाट, जान की घाट, राम घाट, लक्षमन घाट, गुपतार घाट मुख्य रूप से उलेखनी हैं। मान्यता है कि इन में से किसी भी घाट पर आकर सर्यू में डुप की लगाने मात्र से ही, मनुष्य के द्वारा जाने अंजाने में किये हुए जन्म जन्मांतरों के समस्तपाः हमेशा के लिए धुल जाते हैं। चोड़े पाट वाली सर्यू नदी के सभी घाटों पर नाव चलाने वाले अपनी नाव को परियटकों और श्रद्धालों के लिए सजा कर तयार रखते हैं। इन नौकाओं में बैठकर आप सर्यू नदी के सभी घाटों के सौंदर्य का आत्मिक अनभव कर सकते हैं। सूर्योदय और सूर्यास्त के समय तो जब सूरी की किर्णे सर्यू के जल में उतरती हैं तब संपोन नदी ही स्वर्णसी प्रतीत होने लगती है। सर्यू नदी के सभी घाटों पर सायकाल में आर्थी होती है, जिसमें श्रद्धालू बड़ी श्रद्धा के साथ उपस्थित होते हैं। सायकाल की सर्यू आर्थी में सम्मिलित होकर श्रद्धालू को सच्चे आत्मिक सुख और मानसिक शान्ती की अनुभूती होती है। दीपा वली में होने वाले दीपोत्सव के समय तो इस नदी के घाटों की छटा देखते ही बनती है। जल में दियों की छवी एवं घाटों पर दियों की सजावट इस पूरे सर्यू क्षेत्र को दुलहन की भाती सजा देती है। अयोध्या में सर्यू नदी के घाटों और नव निर्मित राम मंदिर के अलावा भी बहुत से धार्मिक और एतिहासिक महत्व के स्थान हैं जैसे राम कोट, कनक भवन, हनुमान गड़ी, मनी परवद, नागेश्वर नाथ मंदिर, तुलसी समारक भवन, वालमी की रामायन भूम लेना संभव नहीं है, अयोध्या तक पहुंचने के लिए आप किसी भी मार्ग और माध्यम का चयन कर सकते हैं, हवाई मार्ग के द्वारा आप लखनव हवाई अड़े आकर, वहां से बस अत्वा कैप द्वारा लगभग 130 किलोमीटर की दूरी तै करके अयोध्या पह अगर आपको हमारा ये कारिक्रम अच्छा लगा, तो आप भी शीग्रही अपनी अयोध्या यात्रा का शुभारंब करें, आज के इस कारिक्रम को यहीं पर विराम देते हैं, एक नए धाम की यात्रा पर आप से फिर भेंट होगी, प्रणाम इती शुभाम